Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. कैसे हैं आप सभी लोग? सो, आज मैं क्या रीडिंग लेकर आ रही हूँ? आज मैं जो रीडिंग लेकर आई हूँ, क्या आपके पर्सन अगर थर्ड पर्सन में है तो क्या वो खुश है? क्या वो आपके लाइफ में दोबारा से आना चाहते हैं या वो थर्ड पार्टी के साथ खुश है बहुत ज़्यादा? इसी चीज़ को आज के टैरो कार्ड में देखेंगे। तो अगर आपका नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है और यदि आप दोनों के बीच में कोई भी थर्ड पार्टी है तो क्या आपके पर्सन उस थर्ड पर्सन में उस थर्ड पार्टी के साथ हैप्पी है? और क्या वो जो आपका नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन चल रहा है, इफ़ अगर, तो क्या वो हैप्पी है, खुश है या फिर वो लौटना चाहते हैं आपकी लाइफ में? क्या है एनर्जीज, इस चीज़ को चेक करूँगी। सो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि रीडिंग का नोटिफिकेशन मिल जाए। और बोलना चाहूँगी कि ये जो रीडिंग मैं करने जा रही हूँ general general tarot card reading है एंड टाइमलेस है, कलेक्टिव है। तो जनरल रीडिंग है तो जनरल तरीके से ही चेक कीजिएगा। और कार्ड मिक्स हो गए, राशियाँ बता दूंगी मैं इनमें। तो अगर आपको अपने या अपने पर्सन की चंद्र राशि पता है तो आप उस बेस पर देख सकते हैं, यानी कि मून साइन। और यदि आपको मून साइन नहीं पता है तो फिर आप सन साइन से, यानी कि जो नेम राशि होती है, जैसे कि आपके जो पार्टनर है उनका जो नेम है उसका फर्स्ट लेटर, उससे जो भी राशि बनती है आप उससे देख सकते हैं। <coughs> तो चलिए चेक करेंगे एनर्जीज क्या है और क्या फीलिंग्स है आप दोनों की एक दूसरे को लेकर। सबसे पहले तो ये देखेंगे कि नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में वो क्या है, मतलब खुश है या फिर वो दुखी है। तो यहाँ पर जस्टिस का कार्ड क्यों आ गया है भाई? सबसे पहले तो मैं यही चीज़ को चेक करूँगी कि जस्टिस का कार्ड क्यों आया है, क्या क्या कहना चाह रहे हैं यूनिवर्स, आपको क्या संदेश देना चाह रहे हैं। तो देखते हैं मैं। ओके देखो भाई, यहाँ पर second card is seven of swords है, आप सामने से देख सकते हो। और यूनिवर्स कह रहे हैं आपसे एक तरीके से, यह एक संदेश है आपके लिए कि भाई, क्योंकि देखो मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करती हूँ उन कार्ड को। आज आपके पर्सन सेवन ऑफ सोर्ड्स में आ चुके हैं, मतलब कहीं ना कहीं कर्मा फेस किया है उन्होंने, ठीक है। हो सकता है कि इस इंसान को इनकी एनर्जी अगर सेवन ऑफ सोर्ड्स में आई हुई है विद जस्टिस के साथ, तो हो सकता है कि कल इन्होंने आपकी कदर ना की हो, केयर ना की हो। दूसरी चीज़, आपके साथ रिश्ता जोड़ने के बाद अचानक से कोई थर्ड पर्सन को अपनी लाइफ में ले आए, जोड़ा आपके साथ रिश्ता है ना, रहे आपके साथ, शादी आपके साथ की और लंबे टाइम तक एक दूसरे आपके साथ रहे और सडन ही इन्होंने जो है वो फैमिली की बातों को सुनना शुरू कर दिया, थर्ड पार्टी को अपनी लाइफ में ले आए, या फिर आपसे सौ झूठ बोले, ऑनलाइन होकर भी बोले मैं ऑनलाइन नहीं हूँ, और किसी भी थर्ड पर्सन के साथ बात कर रहे हैं और आपको रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, आपके कहने पर या टोकने पर वो और भी दूर जा चुके हैं आपसे। तो यहाँ पर मैं यही चीज़ को देख रही हूँ कि भाई देखो, आपके पर्सन ने जो भी किया है ना, अगर आपके साथ रिलेशनशिप रखा और रिश्ता रखने के बाद एक लंबे टाइम ऑफ पीरियड तक इस रिलेशनशिप को रखने के बाद, चलाने के बाद और पूरी तरीके से जब कंप्लीट आप दोनों के बीच में क्लोजनेस आ गई, कंप्लीटली जब आप एक दोनों एक दूसरे के हो गए और बहुत मतलब अच्छा रिलेशनशिप, then तभी जाके आपके पर्सन ने जो है वो आपका साथ छोड़ दिया या लाइक इस इस तरीके की एनर्जीज आ रही है है तो ईश्वर आपको बोल रहे हैं कि भाई अगर ऐसा हुआ है कि इतना कुछ होने के बाद भी, तुम दोनों साथ में रहने के बाद भी अगर इन्होंने उस रिश्ते की कदर नहीं की, इम्पोर्टेंस नहीं समझी और अचानक ही सारी तैयारियां हो गई शादी को लेकर, इतने वादे किए और फिर ये छोड़कर चले गए, तो भाई मैं तुम्हारा साथ दूंगा। व्यूवर्स, आप लोगों के लिए है यूनिवर्स का मैसेज कि ये आपका यूनिवर्स साथ देंगे, जस्टिस करेंगे, न्याय करेंगे ईश्वर आपके साथ कि भाई जो पर्सन कल आपकी बात नहीं सुन रहा था तो कहीं ना कहीं उसका उसकी लाइफ में भी कर्मा आया, ठीक है। और वो जो थर्ड पर्सन में था या जो भी थर्ड पार्टी जिसके साथ भी था या नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में, आज कुछ ऐसा हुआ है इनके साथ जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा मेंटली परेशान हो रहे हैं। सेवन एपिसोड्स में आ चुके हैं, लग रहा है कि पूरा कर्मा भोग चुके हैं और अब इन्हें आई है आपकी याद और अब ये आपकी तरफ देख रहे हैं और आप ही के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यूनिवर्स ने आपका साथ दिया, जस्टिस किया आपके साथ। जो भी परेशानियां थी, जो भी स्ट्रेस था, जो तनाव आपने फेस किया था अपने रिश्ते में, अपने रिलेशनशिप में, उसमें ईश्वर ने आपको पूरा सहयोग किया है। और कहीं ना कहीं ईश्वर के आगे तो पूरी दुनिया झुकी हुई है, है ना। ईश्वर तो सबसे महान है, यूनिवर्स सबसे महान है, है ना। तो यही चीज़ ईश्वर आपको बोल रहे हैं कि भाई आपके पर्सन ने कर्मा फेस किया है, क्योंकि देखो ऐसा है ना, यहाँ पर जो सेवन ऑफ सोर्ड्स है और उसके बाद ये भी कार्ड आया हुआ है, देखो कहीं ना कहीं थर्ड पर्सन का और इनके साथ दोनों के बीच में रिलेशनशिप ख़राब हो गया है, ठीक है। थर्ड पर्सन का इतना बाउंडेशन है कि ये मतलब उस रिश्ते में अब नहीं रहना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें इनकी ख़राब हो चुकी हैं, ठीक है। फैमिली की भी इन्होंने सुनी, आपकी नहीं सुनी, इनको बहुत ज़्यादा मिसगाइड भी किया, जिसकी वजह से ये आपसे दूर होते चले गए। मतलब स्टार्टिंग में दूरियां आई, थोड़ी दूरियां आई, फिर थोड़ी दूरियां आई, और फिर ऐसा टाइम ऑफ पीरियड आपके पास आया कि आज आपका पर्सन आपसे इतना दूर हो चुका है कार्ड के अकॉर्डिंग कि वो बिल्कुल ही आपके साथ उसका कांटेक्ट एकदम क्लोज हो गया है ना। मतलब नंबर हो सकता है कि नंबर हो आपके पास उनका कांटेक्ट नंबर, उनके पास आपका कांटेक्ट नंबर हो, हो सकता है कि वो एक ही वर्किंग प्लेस पर है, हो सकता है कि आप लोग एक ही प्लेस पर रह रहे हो, एक ही जगह पर वर्क कर रहे हो, लेकिन उसके बाद भी आज वो टाइम है कि आज आपका पर्सन आपकी तरफ देखता तक नहीं है, आपसे बात नहीं करता है, बिल्कुल आपको इग्नोर कर दिया है, एकदम आपके साथ रिलेशनशिप को ब्रेक कर दिया है। लेकिन अंदर से जो चीज़ें चल रही हैं वो यहाँ पर सेवन ऑफ सोर्ड्स है। मतलब कल जो चीज़ें आपकी डिस्टर्ब हो रही थी, आज उनमें फिर से एक चेंज आया है, एक बदलाव आया है। कर्मा फेस किया है आपके पर्सन ने, कोई कार्मिक थर्ड पर्सन होगा या कुछ कर्मा होगा जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें हुई। आज फिर एक बार आपका पर्सन आपकी तरफ मूव कर रहा है, आपकी तरफ देख रहा है, आपकी तरफ आना चाहता है और उसका फोकस आपकी तरफ हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर मेरे को शो हो रही हैं क्योंकि उन्हें कहीं ना कहीं कुछ एहसास हुआ है और उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ चुके हैं। पहले जैसी लाइफ आपके पर्सन की नहीं रही। पहले बहुत खुश थे और इतना खुश रहते थे आपके साथ और बहुत ज़्यादा मतलब एनर्जीज भी बहुत पॉजिटिव थी। अब उनकी लाइफ में डिस्टर्बेंस आ चुका है, ठीक है। बर्डन बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है, बहुत ही ज़्यादा झगड़े बढ़ गए हैं। और किसी भी जैसे आपके साथ रहते थे तो आपके साथ चल गया कि आपको इग्नोर कर दिया है ना, आ, आपसे झूठ बोल दिया, लेकिन थर्ड पर्सन के साथ वो ये भी नहीं हो पाते क्योंकि काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है इनके ऊपर थर्ड पार्टी का। और वही प्रेशर की वजह से आज उन्हें आपकी याद आती है और वो एकदम से उनको ऐसा फील होता है कि उन्हें आपका ही साथ देना चाहिए था, आपके साथ ही रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना चाहिए था, ब्रेक नहीं करना चाहिए था। और सच मानने में गाइस, आज आपका पर्सन आपको बहुत ज़्यादा मिस करता है, आपकी कमी उसे बहुत बहुत ज़्यादा फील होती है। हालांकि हो सकता है कि कहीं कहीं एनर्जीज़ में ऐसा है कि वो आपके साथ शेयर नहीं कर रहे हैं, वो शेयर नहीं जो भी नहीं कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ थर्ड पर्सन के प्रेशर की वजह से। लेकिन जिस दिन ये आपके साथ कांटेक्ट में आएंगे उस दिन ये आपसे सारी बातें बोलेंगे कि वो खुश नहीं है आपके बिना और वो ख़त्म करना चाहते हैं इस रिश्ते को। किस रिश्ते को ख़त्म करना चाहते हैं? थर्ड पार्टी के रिश्ते को, मतलब एकदम उस रिलेशनशिप को ब्रेक करना चाहते हैं। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है कि आज आपके पर्सन रिश्ता ख़त्म करना चाहते हैं थर्ड पर्सन के साथ और आपके साथ करना चाहते हैं एक नई शुरुआत। यहाँ पर ऐसा टैरो कार्ड कह रहे हैं। राशियाँ जो बन रही हैं और चेंज है, मैंने बोला ना चेंज, तो कार्ड भी चेंज की तरफ जा रहा है, मतलब एक चेंज है। अब आपकी लाइफ में कमिंग टाइम में एक चेंज आप देखोगे और बहुत ही ज़्यादा अच्छा चेंज होगा। मतलब जिसने आपको दूर करने की कोशिश की वो इंसान सफल नहीं हुआ। कैसे सफल नहीं हुआ कि भाई आज उसने भले दूर कर दिया, लेकिन यहाँ पर ईश्वर का न्याय, ईश्वर तो आपके साथ है ना। वापस से ईश्वर आपको आपकी तरफ आपकी लाइफ में हैप्पीनेस लेकर आ रहा है। तब आप जब आपकी लाइफ में ईश्वर आपको हैप्पीनेस देंगे तो कोई रोक नहीं सकता है ना। तो वो सक्सेस नहीं हुए वो लोग, ईश्वर खुद आपकी लाइफ में आपका पर्सन लेकर आ रहे हैं सेवन ऑफ सोर्ड्स के जरिए। सो, यहाँ पर राशियाँ जो दिखाई दे रही हैं मुझे वो एरीज है, कुंभ, कन्या, तुला, स्कॉर्पियो, पाइसेस, लिब्रा, सैजिटेरियस है और वृषभ है एंड एरीज। तो यहाँ पर अल्फ़ाबेट है A H R N P S K A है और एफ ई डी है, एल है और एन है, एम है। तो ये अल्फ़ाबेट जो मैं देख रही हूँ ये अल्फ़ाबेट है। मतलब एनर्जीज के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो आपका पर्सन खुश नहीं है विदाउट you guys, वो आपका साथ चाहते हैं। अगर कोई भी कार्ड सेवन ऑफ सोर्ड्स में आ रहा है तो मीन्स कहीं ना कहीं बताया जा रहा है कि उसके पास सब चीज़ें हैं। हो सकता है कि थर्ड पर्सन अभी उसके साथ हो या रह रहे हो साथ में, लेकिन वो क्यों देख रहे हैं आपकी तरफ, क्यों क्यों उनकी नज़रें आपकी तरफ हैं, क्यों है? क्योंकि आपके अंदर कुछ तो अच्छाइयाँ होंगी जो उनको अच्छी लगती होंगी। आप आपके अंदर उनकी लाइक अटैचमेंट होता है ना किसी इंसान से, वो अटैचमेंट बहुत है आपके साथ। ब्लॉक करने के बाद भी ये इंसान आपको दिमाग से निकाल नहीं पा रहे हैं, आपसे दूर जाने के बाद भी ये आपको माइंड से निकाल नहीं पा रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर, मैं इस चीज़ को यहाँ पर देख रही हूँ। तो काफ़ी ज़्यादा कार्ड में एनर्जीज पॉजिटिव है और आपके पर्सन जो कि आपसे दूर है इस वक्त अगर, तो वो आपको बहुत मिस करते हैं और वो आपका साथ नहीं छोड़ना चाहते। अब आप देखो थ्री ऑफ सोर्ड्स में कह नहीं पा रहा है ये इंसान, दिल क्यों टूट रहा है? क्योंकि कह नहीं पा रहे चीज़ों को, ठीक है। कोई है नहीं इनके पास जो अपनी आ, आ, ये अपने दिल की बात उसको बताए, ठीक है। आपको भी ब्लॉक करके रखा है और फिर इतना कुछ चीज़ें, हालात ऐसे हो गए कि ये चाहकर भी अपनी जो दिल की चीज़ें हैं वो आपके साथ नहीं कह पा रहे हैं, क्योंकि पूरा पूरी तरीके से फोकस है हर वक्त थर्ड पर्सन का। मतलब एक तरीके से आप ये सोचो कि ये पर्सन अपने आप को फंसा हुआ महसूस करते हैं। जब आपके साथ थे तब इनको हर वक्त ये लगता था कि कुछ भी हो आप इन्हें बचा लोगे, अब इन्हें कोई रास्ता समझ नहीं आता है। अब ये इनका दिमाग मतलब अब आपके पर्सन का माइंड आपकी तरफ है। जब किसी का माइंड तरफ होता है, मतलब जैसे आप आपकी तरफ है इनका दिमाग, तो अब चांसेस बहुत ज़्यादा है कि वो आपसे अपने दिल की बात कहें और बहुत जल्द वो अपनी फीलिंग आपके साथ शेयर करेंगे। ढूंढ रहे एक मौका, आप ये समझ लो। ओके, सो यहाँ पर जो मैं देख रही हूँ उसके हिसाब से तो आपके पर्सन बिल्कुल भी थर्ड पर्सन के साथ खुश नज़र नहीं आ रहे हैं, बल्कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, तनाव में है और बहुत ज़्यादा उनके दिल में एक अफसोस होता है ना, पछतावा, अरे मैंने क्यों तोड़ दिया इस रिश्ते को, अरे मैंने क्या किया, मैंने क्या मिस्टेक कर दी, क्या गलती कर दी मैंने, मैंने क्यों छोटी छोटी बातों को इतना बड़ा इशू बना दिया। अब उनको पछतावा होता है। अब आपके पर्सन रिश्ता बिल्कुल ख़त्म करना चाहते हैं थर्ड पर्सन के साथ, एकदम ख़त्म करना चाहते हैं और आपके साथ दोबारा से शुरू करना चाहते हैं, लेकिन जो चीज़ें हुई उनमें अब टाइम लगता है, तो पेशेंस रखना होगा। एनर्जीज बहुत पॉजिटिव है। सो गाइज ये थी मेरी reading, I hope so connect की होगी मेरी ये रीडिंग आपके साथ। और अगर आप यदि मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, रीडिंग लेना चाहते हैं, तो आप रीडिंग ले सकते हैं। मेरा नंबर नोट कर लीजिए आप, nine five four zero one one nine six five zero. इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके मुझसे रीडिंग ले सकते हैं, लेकिन कॉल नहीं कीजिएगा, आप ओनली मैसेज के थ्रू अपॉइंटमेंट लीजिएगा। अपॉइंटमेंट लेने के बाद आप मुझसे बात कर सकते हैं, मुझसे रीडिंग ले सकते हैं। तो ये है मेरा नंबर। और एक लास्ट कार्ड ले लेते हैं कि लास्ट कार्ड में क्या एनर्जीज है। तो लास्ट कार्ड में चेंज का कार्ड है, एक ब्यूटीफुल एनर्जीज को रिप्रेजेंट करता है और आपके पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा इस समय एफर्ट्स लगा रहे हैं और कहीं ना कहीं उन दो आपके और उनके बीच में कांटेक्ट होगा। तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जीज है। So guys take care, bye bye.